तो यहाँ, आप जहें हैं अपने यातरियों को ध्यान में रखती हुए एक बड़ा अब्रेट साजा किया है जिसके तहद रिल्वे ने बताया है कि अगर आप आने वाले दिनों में ट्रेन से यात्रा करने वाले हैं तो यात्रा की तारिख के दिन ट्रेनों के समय सारनी को जरा ध्यान से देख लिजिए क्योंकि आने वाले दिनों में कई ट्रेनों के समय सारनी में बदलाब किया गया है बतादें कि उत्तर भिहार से गुजरने वाली कई ट्रेनों के समय सारनी में बदलाब किया गया है मिडिया में चल रही खबरों की माने तो गोरक पुरियाड में जारी निर्मान कार्ज को लेकर ट्रेनों के समय सारनी में बदलाब किया गया है बताते हैं कि 13 हगस्त को 15707 कटिहार अमरिसर अमरपाली एक्सप्रेस जो कि अपने समय से 165 मिनेट यानि कि 2 घंटा 45 मिनाट लेट से चलेगी वहीं गाली संख्या 02569 भंगा नई दिली बिहार संपर्ण करांति क्लोन विशेश ट्रेन या जो है 90 मिनेट यानि कि 10 घंटे की न अबध एक्सप्रेस 180 मिनेट नियंतरित होकर चलेगी यानि कि 3 घंटे की देरी से अपने गंतवी तक पहुचने की संभावना है गाली संख्या 14674 अमरिसर जैनगर सहीद एक्सप्रेस 165 मिनेट नियंतरित होकर चलेगी जबकि गाली संख्या 130-20 काठ गुदाम हावडा बा एक्सप्रेस 150 मिनेट जो है नियंतरित होकर चलेगी अठारा अगस्त को नियंतरित होकर चलने वाले गाल्यों में गाली संख्या 12492 जमू तवी-बरवनी मौर धवज एक्सप्रेस 156 73 घंपत होकर चलेगी तो वहीं गाली संख्या 15653 गुहार्टी जमू तवी अमरनात एक एक्सप्रेस तीस मिनट और गाली संख्या ओवन थिरो जिरो टू जिरो काथ हुदाम हावडा बाग एक्सप्रेस 120 मिनट नियंत्री थोकर चलेगी 21 अगस्त को जो ट्रेने नियंत्री थोकर चलने वाली है उसमें 12491 बरावनी जमुतवी मौर विधवज एक्सप्रेस जोकी 132 मिनट नियंत्री थोकर चलेगी वही 02569 दरभंगा नई दिली बिहार संपर्क क्रांती क्लोन विशेश ट्रेन 125 मिनट नियंत्री थोकर चलेगी इसके साथ ही साथ 15531 सहरसा अमरिसर जन्सधारन एक्सप्रेस 110 मिनट नियंत्री थोकर चलेगी तो वहीं गाली संख्या 02563 बरावनी नई दिली वैसाली क्लोन ट्रेन 73 मिनट नियंत्री थोकर चलेगी 24 अगस्त को नियंत्री थोकर चलने वाले गाली संख्या 15707 कटिहार अमरिसर अमरपाली एक्सप्रेस 145 मिनट नियंत्री थोकर चलेगी तो वही 02569 दिर्भंगा नई दिली बिहार संपर्क करांती क्लोन ट्रेन 70 मिनट नियंतरित होकर चलेगी गाड़ी संख्या 130-20 काथ हुदाम हाबडा एक्सप्रेस 120 मिनट नियंतरित होकर चलेगी ऐसे में रेलवे की तरफ से जारी अपडेट के अनुसार गोरक पुरियाड में चल रहे कार्ज के कारण इन ट्रेनों को नियंतरित करके चलाने का फैसला किया गया है ऐसे में अगर आप इन ट्रेनों से यातरा करने वाले हैं तो अपने ट्रेनों की स्थिती के बारे में एक बार जरूर पता कर ले क्योंकि ये ट्रेने जो है दो से तीन घंटे तक की देरी से चलने की संभावना है या फिर कई ऐसे अस्टेशन है जहां पर ये लंबे समय तक रुकने वाली है खड़े रह सकती है तो ऐसे में इन ट्रेनों को आखरी गंतब तक पहुँचने में कुछ देरी तो जरूर होगी ये थे ट्रेनों से जुड़ी ही जानकारी बिहार और बिहार से जुड़ी और भी सेंखबरों के लिए बने रहें बिहारी नियोज के साथ मुशेद जे जाज़त थन्नमाद